वेल यही तो टाइम है सच में सीरियसनेस दिखाने का Welcome back to the channel guys, a very beautiful good evening और संकरमन के बारे में क्या बताऊ यार वी आर गेटिंग क्लोस तू 9 lakhs, इंडिया 9 lakh के करी पहुँच रहा है संकरमन के मामले में इतने लोग संकरमन का आकरमन का शिकार हो चुके है, बाई क्या बता हो इसके बारे में वैसे one thing which I am really impressed with कि Indian app creators, Indian app developers अब short video sharing platforms के उपर ध्यान देने लगे है और उपसों के बाद एक और नया short video sharing platform का app launch चुका है MOJ नाम से Mojio, I don't know अब ये कैसा है, अब recently launch हुआ है, इसके ads चल रहे है तो let's see कि ऐसे Indian apps और भी जादा आगे आए क्योंकि लोगों को आदित पड़ चुका है ये short video sharing platforms देखने का, तो you know इस तरह के platforms अब Indian business को ये short video sharing को और जादा grow करेंगे तो let's see, पता है ये एक ऐसा time है जहाँ पे हम लोगों को और जादा strictness दिखाने की जरूरत है but we Indians are getting a bit more crazier, पता नहीं क्यों but इस pandemic को अब हम हलके में लेने लगे है जहाँ पे अब संक्रमन की बात करें तो इसका आक्रमन इंडियन लोगों पे 8 लाख, साड़े 8 लाख से जादा हो चुका है and we are getting close to around 9 lakhs और seriously कहूं तो यहाँ पे West Bengal में अब तो कहीं सारे जो famous celebrities है इस वक्त वेस्ट बेंगों में कुछ जो famous celebrities थे जिनको हुआ है वो celebrities इतने जादा यूनो बाहर socialized भी कर नहीं रहते उसके बाद भी उनको हो गया है और अब तो ऐसा भी सुनने में आया है कि the big bee of the industry Mr. Amita Bachchan वो भी संक्रमन का शिकार हो चुके है I don't know अब यह news real है फेक है क्योंकि मैंने recently सुना और यह headlines में आया था तो यह सब सुनके जो tension है ना actually और जादा बढ़ जाता है और यह feel होता है कि हमें अब और जादा responsible होनी की जरूरत है क्योंकि it's getting damn dangerous अब government की बात करें तो government ने lockdown को थोड़ी time के लिए extend कर तो दिया है but seriously guys 21st century के लोगों को अब तक यह समझ में नहीं आया है कि कि किस बला से पाला पड़ा है इन लोगों का lockdown की वज़े से ना मैं फिर से एक बार a fitness trainer फिर से एक बार मैं obesity का शिकार हो गया हूँ feel like I'm a shit head well मैं उमीद करता हूँ कि short video sharing के Indian platforms grow करते रहे इसी तरह से आगे बढ़ते रहे और भी नए-नए platforms short video sharing के Indian आते रहे क्योंकि जहाँ पे लोगों को देखने का आदत है जहाँ पे एक नशा है वो business है short video sharing platforms ही नहीं, actually बहुत time से मेरा एक इच्छा है कि mega video sharing platforms like YouTube, Facebook, Dailymotion यार ऐसा एक platform अपना Indian हो, mega video sharing platform जहाँ पे हम Indians अपना content डाल सके, monetization हो, completely Indian हो, वहाँ पे you know foreign के creators भी अपना video डाले, वो भी हमारी वज़े से कमा है जैसे US की वज़े से कई सारे country के लोग जो है YouTube में videos upload करके कमा खा रहे हैं, वैसे you know India का एक mega video sharing platform हो, जहाँ पे other creators अपना video डाल के you know, monetize करे, कमा खाए, you know, एक अलगी respect हो, काफी दिनों सो इच्छा तो है, but I don't know, इतनी बड़ी आबादियों का देश है, पता नहीं, शायद कोई ऐसा है, इसको कर सकता है, नहीं सकता है, God bless, कभी और कभी ऐसा हो, इसी के साथ साथ video होता है, यही पे खतम, एक short information आप लोग के साथ share करने का मन था, और कर दिया, so अगर video पसंदा हो, तो definitely एक like करना और जुग जाओ यार, इस channel के साथ में channel को subscribe परके, बल मिलते हैं किस की लिए, eat healthy, stay fit and stay at home, take care, bye